2017 के पी... जी।
मुझे सदस्यता अभियान का भी पूरे देश का जिम्मेदारी मिला था, वो भी वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था।
वो भी वर्ल्ड रिकॉर्ड। तो लगातार वर्ल्ड रिकॉर्ड आप बनाते रहे हैं, लेकिन अब की बार तो बड़ी मुश्किल है सरकार।
और
फिर खिलेगा कमल, इस कार्यक्रम का हमने वही नाम दिया है।
मैं समझता हूं कि जिस प्रकार से देश का नेतृत्व माननीय मोदी जी ने सात वर्षों में किया है और भारतवर्ष जिस तरह से मजबूती और आर्थिक संपन्नता की ओर साथ में एक जिसको कहना चाहिए कि सुख समृद्धि चारों ओर का जो विकास की प्रक्रिया है जो देश में चली थी, वो आज उत्तर प्रदेश में योगी जी के नेतृत्व में जो केंद्र और प्रदेश का समन्वय है अभूतपूर्व है। और उत्तर प्रदेश अपनी पूरे इतिहास आजादी के बाद का जो है उसमें सबसे अच्छे दिनों के बीच से गुजरा है। और चारों तरफ आप आज देखें कि कोरोना का संक्रमण काल आया। कोरोना के संक्रमण काल में जब हमारे यहाँ के प्रमुख विपक्षी दल के लोग अपने घरों में बैठे, अपने चुनाव के मैदान तक में नहीं गए, जहां चुनाव लड़े थे वहां तक का नहीं गए, वो अपने घरों तक में जहां के रहने वाले थे नहीं गए, और अपने एक सुरक्षित जगहों पर जहां पर विचरण कर रहे थे घरों के अंदर एसी कमरों में बैठ के ट्वीट कर रहे थे कि वैक्सीन नकली है, वैक्सीन आएगी नहीं, वैक्सीन आई तो नुकसान हो जाएगा, वैक्सीन आई तो बीजेपी की वैक्सीन है, इसको नहीं लगाएंगे, जब सत्ता में आए लगाएंगे। दुष्प्रचार का जब चक्र चल रहा था तो बीजेपी का कार्यकर्ता अपने प्राणों की बाजी लगाकर हमारा जनप्रतिनिधि गांव-गांव, खलिहान खलिहान, मोहल्ले मोहल्ले विचरण करके लोगों की रक्षा के लिए अपने आप को समर्पित कर रहा था। और ऐसे समय हमारे जो बीजेपी के पदाधिकारी थे सैकड़ों की तादाद में दिवंगत हुए, साथ साथ आठ आठ हमारे विधायक नहीं रहे, तीन तीन मंत्री हमारे एक तरीके से अपने आप को राष्ट्र के प्रति समर्पित करते हुए दिवंगत हो गए। लेकिन बीजेपी ने सेवा ही संगठन के नाम से जनता का साथ नहीं छोड़ा। और आज जब आप देखो पूरे हमारे वहां पर जब खसरा आया, जब मलेरिया आया, जब हमारे वहां चेचक का प्रकोप आया, जब विभिन्न प्रकार की बीमारियां आई, तो टीका कहां से आया? टीका विदेशों से आया और बड़े महंगे दरों पर आया। कोई टीका भारत में आजादी के बाद से अपना इजाद नहीं किया। कोरोना आया, कोरोना के समय जो दुनिया चारों तरफ आतंकित भाव में घूम रही थी, तब भारतवर्ष के प्रधानमंत्री ने कहा कि हम टीका स्वयं बनाएंगे और एक नहीं दो दो टीके आ भी गए और सबसे दुनिया की सबसे सस्ती दर पे सबसे प्रभावी टीके आए और हमने इसको किया। विपक्ष ने दुष्प्रचार किया और हमने काम किया। तो ये जनता देखती है कि कौन घर के अंदर था, कौन घर के बाहर था।
आपकी बातों से ये बात तो साफ हो गया कि कम से कम कोरोना इस बार सबसे बड़ा मुद्दा रहने वाला है और सरकार उसको लेकर आगे बढ़ेगी। लेकिन गंगा में बहती हुई लाशें, ऑक्सीजन की वजह से दम तोड़ते हुए लोग, चाहे आगरा हो, प्रदेश का दूसरा हिस्सा हो, वहां से जिस तरह की तस्वीरें सामने आई, क्या उसने विचलित नहीं किया आप लोगों को?
देखिए, जो कोरोना का संक्रमण था पूरी दुनिया में, अमेरिका ऐसा सबसे समृद्ध राज्य जो था, वो भी उसमें कई दसियों लाख लोगों की मौतें हुई हैं। हम एक मौत नहीं होनी चाहिए उत्तर प्रदेश में, इस बात के हम समर्थक हैं। लेकिन अगर आप रेशियो देखें तो कम से कम हानि पहुंचाने का जो लक्ष्य हमारा था कि कम से कम हानि पहुंचे, हम ज्यादा से ज्यादा लोगों को बचा सकें, उसके काफी निकट हम पहुंचने में सफल हुए। आज उत्तर प्रदेश में, पूरे देश में नहीं विदेशों में चर्चा का विषय है कि उत्तर प्रदेश का जो कोरोना मैनेजमेंट था वो आज एक आदर्श, एक आइडियल बना। आज भी घर घर मेडिकल किट बंट रही है। आज भी हमारे वहां पर पांच सौ बावन के आसपास ऑक्सीजन प्लांट लग चुके हैं, दो सौ पिछहत्तर ऑक्सीजन प्लांट काम करने लगे हैं। आज हर जिले में जब, जब कोरोना का संक्रमण आया था तो आगरा में एक मरीज संक्रमित हुआ, मैं इंचार्ज हूं वहां का, और उसको कहां टेस्टिंग कराई जाए, एक साल पहले दो मार्च को तो उसको पुणे भेजा गया था, और पुणे के बाद जब वो संक्रमित निकला तो दिल्ली में उसको भेजा गया उसके इलाज के लिए। लेकिन एक साल के अंदर तब उत्तर प्रदेश में क्या था, केवल तीन चार पांच जिले थे जहां पर वेंटिलेटर की और ऑक्सीजन की व्यवस्था थी।
लेकिन आगरा से ही वो तस्वीर भी तो सामने आई थी, एक ऑटो में जब एक महिला अपने पति को अपने मुंह से ऑक्सीजन दे रही थी।
आज
आपने आगरा का जिक्र किया और हमने खुद रिपोर्ट चलाई थी मेरे सहयोगी की कि किस तरह से ऑक्सीजन से एक अस्पताल में लोगों ने दम तोड़ दिया।
देखिए, देखिए, मैं, मैं निवेदन करूंगा आपसे कि किसी अपवाद को लेकर किसी भी प्रदेश के बारे में कोई मन, अ, कोई विचार नहीं बनाने चाहिए। एक दो अपवाद अगर किसी त्रुटि के वश, किसी व्यक्ति के त्रुटि के वश, किसी संस्थान की त्रुटि वश अगर कहीं होता है तो वो पूरे प्रदेश का परिदृश्य नहीं हुआ करता। पूरे प्रदेश में क्या हुआ ये महत्वपूर्ण है। आज सबसे अधिक
लेकिन उस संस्थान के खिलाफ कार्रवाई करके कम से कम एक नजीर तो सरकार बना सकती है।
सबके खिलाफ कार्रवाई हुई है, सबके खिलाफ जो महामारी का एक्ट बना था उसमें कठोरतम कार्रवाई पूरे भारतवर्ष में अगर कहीं हुई है वो उत्तर प्रदेश में हुई है।